तो दोस्तों SIRJEE CLASSES में आपका स्वागत है। जैसा कि आप जानते हैं कि COAL INDIA LIMITED का जो है आपका वैकेंसी आया हुआ है और इसमें नॉन टेक का जो पोर्शन है 100 का है और टेक्निकल जो है आपका 100 का है। यहाँ पे जो हम लोग बात कर रहे हैं नॉन टेक की बात करेंगे और नॉन टेक में जैसे कि आप जानते हैं कि आपका मैथ है, रीजनिंग है और आपका इंग्लिश एंड जीएस सेक्शन में है, जीएस और जीके सेक्शन दोनों की मतलब आपका 25 नंबर का है, ठीक है। और ये चारों मिला दिया जाए तो जो है आपका 100 नंबर का है, मैथ, रीजनिंग, जीएस पोर्शन और आपका जो है इंग्लिश पोर्शन। इन सारे के लिए यहाँ पे जो है तैयारी स्टार्ट करवा दी गई है और जो लोग भी नए हैं वो लोग जो है प्लेलिस्ट में जाकर वीडियो को आप देख सकते हैं। करंट अफेयर भी स्टार्ट हो चुका है आपका और इंग्लिश भी स्टार्ट हो चुका है। मैथ जो है प्रीवियस ईयर अभी चल रहा है। प्रीवियस ईयर के बाद जो है आपका टॉपिक वाइज जो इम्पोर्टेंट टॉपिक है प्रीवियस ईयर से एनालिसिस करने के बाद उसका जो है आपको जो है लेक्चर यहाँ पे स्टार्ट हो जाएगा। रीजनिंग का भी इसी तरह रहेगा। पहले मैं आपको प्रीवियस ईयर करा रहा हूँ ताकि आप खुद से एनालिसिस कर लीजिए क्या कौन सा टॉपिक पूछा जा रहा है, फिर उस टॉपिक पे आप भी काम कीजिए और हम भी आपके लिए जो है प्रीवियस ईयर के आधार पे जो है जो मेन मेन टॉपिक है, इंपॉर्टेंट टॉपिक है, उसके लिए मैं वीडियो बनाऊंगा ताकि आपका जो तैयारी हो नॉन टेक का वो पूरा परफेक्ट हो जाए। इसी तरह आपका जीएस वाला पोर्शन में भी होगा कि जितना भी आपका प्रीवियस ईयर है उसी के आधार पे वही टॉपिक जो है आपको सेलेक्ट कर कर यहाँ पे पढ़ाया जाएगा ताकि आपका सिलेक्शन जो है वो बहुत ही मतलब सिलेक्शन होने की प्रोबेबिलिटी बढ़ जाए। और यदि वीडियो आपको अच्छा लग रहा होगा तो आप वीडियो को जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करते रहें। इससे हमारा मोटिवेशन बढ़ता रहेगा और आपके लिए जो है बहुत ज़्यादा वीडियो हम आपको पर डे प्रोवाइड कराते रहेंगे नॉन टेक से रिलेटेड। आज हम लोग बात करेंगे उसमें जो है आपका जनरल साइंस होगा और जनरल साइंस में आप जानते हैं कि जो आपका 25 क्वेश्चन है आपका जिसमें कि जीएस और जीके है, तो जीएस का क्वेश्चन जो है आपका 5 से 6 क्वेश्चन जो है रहने वाला है। और आपको मालूम है कि जो सिलेक्शन है वो तो पॉइंट पॉइंट में बहुत ज़्यादा वेरिएशन हो जाता है और ये तो 5-6 क्वेश्चन है, तो इस तरह से इसका भी जो महत्व होगा वो बहुत ही ज़्यादा होगा। तो मैं इसमें मिक्स क्वेश्चन लिया हूँ, इसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी होगा। आप यदि जाइएगा पढ़ने के लिए फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी तो आपको टाइम बहुत ज़्यादा लगेगा। मैं इसमें से वो सारे क्वेश्चन लिया हूँ जो कि कहीं ना कहीं आपका जो है टेक्निकल एग्जाम में पूछे गए हैं, जैसे कि जेई हो गया, एसएससी जेई हो गया और अदर एग्जाम में जहाँ पे कि मतलब पूछे जाते हैं, ठीक है, वही मैं पेपर करवा रहा हूँ जो कि मतलब इम्पोर्टेंट है और पूछे गए हैं। सिंपल पेपर मैं नहीं करवा रहा हूँ। और इस सीरीज की खासियत ये है कि इस सीरीज के माध्यम से मैं आपको थ्योरी इतना बता दूंगा कि आपको जो दोबारा है बुक खोलकर देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप इसको एक बार मतलब सीरीज को अच्छे तरह से यदि देख लिए और सुन लिए तो ठीक है। जितना मैं बोलता जाता हूँ उसको आप ध्यान से सुनिएगा तो आपको एग्जाम पेपर में कहीं ना कहीं से वो याद आ ही जाएगा और आप जो है क्लिक कर दीजिएगा।
तो आज का हम लोग जनरल साइंस का जो है सीरीज चालू करते हैं, ठीक है। इसके थ्रू हम लोग थ्योरी को है कवर करने का पूरा प्रयास करेंगे, एक साथ कम से कम 2-4 क्वेश्चन जो है सॉल्व हो जाए आपका। अब देखिए यहाँ पे जो क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है, इसमें ये पूछा जा रहा है कि lemon juice taste sour because it contain. तो आपका जो लेमन जूस होता है, ठीक है, जो नींबू का रस होता है, बेसिकली वो आपका टेस्ट में कैसा होता है, सावर होता है, यानी कि खट्टा होता है। तो वो किसकी वजह से होता है? तो देखिए जो आपका एसिड का जो प्रॉपर्टी होता है, ठीक है, जो एसिड होता है आपका, एसिड का जो प्रॉपर्टी होता है वो क्या होता है आपका, वो सावर इन टेस्ट होता है, ठीक है। वो क्या होता है, सावर इन टेस्ट होता है। और इसी तरह से बेस जो होता है आपका, बेस क्या होता है, वो बीटर इन टेस्ट होता है, ठीक है। तो ये उनका जो है प्रॉपर्टी है। इसी तरह जो है आपको यहाँ पे ध्यान रखना होगा कि जो आपका लिटमस पेपर होता है, तो एसिड जो होता है वो क्या करता है, ब्लू टू रेड में कन्वर्ट कर देता है, और जो आपका बेस होता है वो क्या करता है, वो रेड टू ब्लू में कन्वर्ट कर देता है, ठीक है। तो ये सारे जो है एग्जाम्पल भी पूछे जाते हैं, तो इसीलिए मैं आपको यहाँ पे एक दोनों में जो डिफरेंस होता है एसिड और बेस, वो मैं आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ, ताकि ये चीज़ आपको जो है मतलब कि ध्यान में रहे। देखिए जो आपका एसिड जो होता है वो लिटमस पेपर को क्या करता है, ब्लू टू आपका रेड में कन्वर्ट कर देता है। ये बहुत बार क्वेश्चन पूछा जाता है, इसको आप ध्यान में रखिएगा। जस्ट अपोजिट जो है बेस करता है, ये क्या करेगा कि जो आपका ब्लू होता है, सॉरी रेड जो होता है उसको वो ब्लू में कन्वर्ट कर देता है, ठीक है। तो इसको जो है आप जरूर ध्यान में रखिएगा। इसके बाद नेचर की बात करें तो देखिए एसिड जो होता है आपका सावर इन टेस्ट होता है, और ये जो होता है आपका बीटर इन टेस्ट होता है आपका बेस, ठीक है। तो बेस है, बेस आप याद रख सकते हैं, बेस बीटर। इसके बाद देखिए आप इसकी बात करें तो जो भी केमिकल सबस्टांस होते हैं, ठीक है, तो वो एसिडिक इन नेचर होते हैं, जिसमें एसिड पाया जाता है, और इसमें उसी तरह से बेसिक इन नेचर होंगे जो भी केमिकल सबस्टांस होंगे जिसमें बेस पाया जाता है। इसके बाद देखिए ये आपका ये जो होता है वो आपका सॉफ्ट का नेचर नहीं रखता है, जबकि इसमें क्या होता है कि सॉफ्ट का नेचर रहता है। और इसका एग्जाम्पल की बात करें तो देखिए एग्जाम्पल भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, जैसे कि हाइड्रोक्लोरिक एसिड जो है आपका HCl, तो ये पूछ दिया जाता है कि इसका फार्मूला क्या होगा, ठीक है। इसी तरह एसिटिक एसिड जो होता है आपका H3COOH, ठीक है, ये सब पूछ दिया जाता है। एक और याद रखिए H2SO4, ठीक है, किंग ऑफ आपका जो है एसिड बोला जाता है या केमिकल बोला जाता है इसको, ठीक है, H2SO4 को, जो कि सल्फ्यूरिक एसिड है। इसकी तरह बेस में यदि हम बात करते हैं तो बेस में जो आपका एग्जाम्पल होगा तो आप जो सॉप यूज करते हैं, ठीक है, वो आपका बेसिक इन नेचर होता है। सोडियम हाइड्रोक्साइड NaOH, ठीक है, NaOH जो है क्या है, ये बेसिक इन नेचर होता है, जिसका pH value जो होता है कितना होता है, ये 14 होता है, ये स्ट्रॉन्ग जो है आपका बेस होता है। इसी तरह HCl का जो है pH value कितना होता है, जैसे कि pH value पिछले वाले वीडियो में हम बताए हुए थे आपको, ये P की जो मतलब होता है वो पोटेंज होता है, और जर्मन भाषा में उसका जो मतलब होता है वो पावर होता है, ठीक है।
तो इस तरह से इनका पीएच वैल्यू भी रिलेट करके आप याद रख सकते हैं। तो ये सारे चीज़ जो है आपको एसिड और बेस से रिलेटेड आपको याद रखना है। किसी भी तरह से यदि आपका क्वेश्चन आता है तो छूटना नहीं चाहिए इस टॉपिक से, क्योंकि बहुत सिंपल ये टॉपिक है और आपका जो है एक बार यदि सुने रहिएगा तो वहाँ पे आप क्लिक कर सकते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। तो देखिए यहाँ पे जो पूछा जा रहा है electric current is the flow of, तो इलेक्ट्रिक करंट आप सभी जानते हैं कि इलेक्ट्रिक करंट का जो फार्मूला होता है आई, वो क्या होता है आपका dQ/dt होता है। और जहाँ पे Q होता है क्या होता है, चार्ज होता है, यानी कि रेट ऑफ चेंज ऑफ आपका चार्ज जो होता है वही क्या होता है, करंट होता है। या इसको जो है आप बोल सकते हैं कि फ्लो ऑफ आपका इलेक्ट्रॉन जो होता है वही क्या होता है, करंट होता है। ठीक है, और यहाँ पे जो पूछा गया है कि आखिर किसका फ्लो होता है, तो वो आपका चार्ज का फ्लो होता है। Rate of flow of charge is called the current. तो आपका राइट आंसर इसमें क्या हो जाएगा, इलेक्ट्रिक चार्ज होगा। अब यहाँ से कुछ रिलेटेड जो आपका पूछा जाता है, जैसे Q की जो वैल्यू होती है वो कितनी होती है, इस पे चार्ज तो 1.6 × 10⁻¹৯ कूलाम होता है। ठीक है, इसके अलावा जो है आपका इसमें और क्या पूछा जा सकता है, जैसे पावर जो है कभी कभी छोटा छोटा न्यूमेरिकल आ जाता है निकालने के लिए, तो इसके लिए जो पावर का आपका फार्मूला होता है I²R होता है, या आपका V²/R होता है, या आपका V/I होता है। तो किस तरह से न्यूमेरिकल में आपका दिया गया है उसके अनुसार जो है आप इसमें रख के पावर निकाल सकते हैं। इसके अलावा और इसमें से इस टॉपिक से क्या पूछा जा सकता है आपसे, एनर्जी के बारे में पूछा जा सकता है। ठीक है, तो आप जो है एनर्जी जानते हैं कि जो आपका एनर्जी होता है वो क्या होता है, पावर इंटू आपका टाइम होता है। यहाँ पे जो है आपका पावर इंटू टाइम हो जाएगा, तो ये आपका एनर्जी कहलाएगा, यानी कि पावर इंटू टाइम। और यहाँ से देखिए आपको होता क्या है कि कभी कभी यूनिट भी पूछा जाता है, तो आपको मालूम है कि पावर का यूनिट वाट होता है, एनर्जी का यूनिट जूल होता है। अधिक करंट की बात करूँ तो इसका एम्पियर होता है, और आपका चार्ज की बात करूँ तो इसका कूलाम होता है। तो इस तरह से सबका जो है आपको मालूम होना चाहिए। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं हम लोग। तो ये देखिए आपका जो क्वेश्चन है वो आर्किमिडीज प्रिंसिपल पे बेस्ड है, और इसमें पूछा जा रहा है कि आर्किमिडीज प्रिंसिपल का यूज करके किस चीज़ का डिजाइन किया गया है। तो देखिए आर्किमिडीज प्रिंसिपल और आपका जो पास्कल प्रिंसिपल है इस पे जो होता है हमेशा पूछा जाता है। यहाँ पे अभी हम बात करते हैं आर्किमिडीज प्रिंसिपल का। तो देखिए आपका जो इनका प्रिंसिपल बेसिकली क्या है कि यदि आप जल में कोई चीज़ आप डुबाते हैं तो क्या होता है, या खुद बॉडी कोई भी ऑब्जेक्ट हो तो उस केस में क्या होता है, एक ऊपर की तरफ जो है फोर्स लगता है, जो कि ये आपका वाटर लगाता है, जिसको कि हम लोग बॉयंसी फोर्स बोलते हैं। ठीक है, उत्प्लवक बल, तो ये ऊपर की तरफ लगता है। ठीक है, ये आपका वाटर द्वारा ये बल लगाया जाता है।
तो बेसिकली जो है ये आर्किमिडीज का प्रिंसिपल है और इसी प्रिंसिपल पे जो है आपका सबमरीन जो कि वाटर से रिलेटेड है, ठीक है, तो जो सबमरीन का डिजाइन किया जाता है, ठीक है, जिसको हिंदी में पनडुब्बी बोलते हैं, तो ये आपका इसी बेस पे कहा मतलब किया गया है, ठीक है। तो ये चीज़ जो है आप याद रखिएगा। बाकी आप इससे ऑप्शन से भी छांट सकते हैं थोड़ा बहुत, यदि आपको मतलब मालूम होगा आर्किमिडीज सिद्धांत से कि भाई कार, ट्रक और एयरक्राफ्ट तो हो ही नहीं सकता है, ठीक है। तो इस तरह से इससे पूछा जाता है, तो इसको जो है आप जो है ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं हम लोग। ये देखिए आपका जो है जो दिया गया है कनकेव मिरर का ये एक क्वेश्चन है, बहुत छोटा सा है, कभी कभी थोड़ा सा बड़ा भी पूछा जाता है। A concave mirror produce 3 times magnified real image of an object placed at the 5 cm in front of it. Suppose कि ये आपका कोई कनकेव मिरर है, ठीक है। कनकेव मिरर जो है आपका, आप जानते हैं कि कनकेव मिरर का जो वो रिफ्लेक्टेड सरफेस होता है वो इनसाइड होता है, ठीक है। ये सपोज कि ये कनकेव मिरर है और ये जो है आप ये आपका मतलब कि जो बताया जा रहा है कि इन फ्रंट ऑफ 5 cm जो है रखा गया है और ये हमेशा जो है ये सेंटर से ही दिखा जाता है इसका। तो सपोज कि यहाँ पे कोई ऑब्जेक्ट रखा गया है आपका, यहाँ से इसकी दूरी जो है आपका 5 cm है और इसके बाद बोला जा रहा है कि at what distance from the front of the mirror is image is located. तो जो इमेज जो होगा वो कहाँ पे लोकेट होगा वो चीज़ आपको बतानी है, यानी कि इमेज की स्थिति बतानी है और मैग्निफिकेशन यहाँ पे दिया गया है। अब देखिए एक चीज़ आपको मालूम होगा कि आपका जो मैग्निफिकेशन होता है वो क्या होता है, minus of V by U होता है, ठीक है। ये v जो होता है आपका, ये आपका फ्रंट से जितना दूरी पे आपका जो है इमेज बन रहा है वो आपका v होता है और बाकी जो है पोल से जो है आपका या सेंटर से जो आपका जहाँ पे ऑब्जेक्ट रखा गया है यानी ये वाली दूरी जो होती है आपका u होता है, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखिए जो है इसकी वैल्यू जो दी गई है वो कितनी दी गई है आपका 3 दिया गया है। आपसे v की वैल्यू पूछी जा रही है, ठीक है। इमेज कहाँ पे फॉर्मेशन हो जा रहा है आपका इन फ्रंट ऑफ मिरर। तो यहाँ पे देखिए u की जो वैल्यू है वो क्या है आपका 5 है। और यहाँ पे देखिए होता क्या है कि जो आपका जो साइन लिया जाता है बेसिकली, तो वो जो है आप जितना इधर राइट साइड में लीजिएगा वो सारा का सारा पॉजिटिव साइन होता है और इधर जो लेते हैं वो आपका निगेटिव होता है, ठीक है। रेफरेंस पॉइंट जो है आपका यही होता है, इधर से लीजिएगा तो पॉजिटिव और इधर लीजिएगा तो निगेटिव। चूंकि u जो होता है निगेटिव होता है, इसीलिए जो मैग्निफिकेशन होता है उसमें ये माइनस का जो साइन आता है ड्यू टू ये आपका u की वजह से आता है, ठीक है। अभी मैं क्लियर कर दूंगा कि अब देखिए यहाँ पे अब u का ऑलरेडी ये माइनस में आ गया है, तो हम डायरेक्ट क्या रखेंगे यहाँ पे 5 रखेंगे और यहाँ पे ये 3 रखेंगे, तो ये v बराबर क्या हो जाएगा, ये आपका माइनस में 15 हो जाएगा। अब देखिए v जो बनता है, ठीक है, ये यही बता रहा है माइनस का जो आ रहा है कि जो ये आपका जो है इमेज बना हुआ है वो आपका इन फ्रंट ऑफ मिरर बना हुआ है, क्योंकि आपका इन फ्रंट ऑफ मिरर ही रहेगा। सपोज ये 5 है तो ये कहीं जो है आपका ये अपोजिट साइड में बना होगा, ये आपका -15 इस तरह से बना होगा, ठीक है। तो इस तरह से ये शो करता है कि आपका जो है इन फ्रंट ऑफ मिरर है, क्योंकि v की वैल्यू भी इन फ्रंट ऑफ मिरर रहेगा तो वो माइनस ही होगा। तो यहाँ पे जो राइट आंसर होगा आपका क्या हो गया, 15 होगा, तो ये आपका राइट आंसर होगा, ठीक है। और इस तरह से आपका जो है यदि सपोज एक मैग्निफिकेशन और आता है, ठीक है, उस केस में क्या होता है कि वो मैग्निफिकेशन होता है आपका, तो उसका जो फार्मूला होता है कि हाइट ऑफ आपका इमेज, ठीक है, सपोज हाइट ऑफ इमेज जो है h2 हो गया और हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट जो कि आपका था h1, तो ये इस मतलब कि फार्मूले पे भी आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है। h2 क्या है आपका कि इमेज का जो है हाइट है, जो इमेज का फॉर्मेशन हुआ है। h1 क्या है यहाँ पे कि जो आपका ऑब्जेक्ट है उसका हाइट कितना है, ठीक है। तो इन दोनों का रेशियो आप लेते हैं तो भी मैग्निफिकेशन आता है। तो इस तरह से इस वाले में माइनस का कोई लफड़ा नहीं रहता है, क्योंकि हाइट यहाँ पे जो है आप मेजर कर सकते हैं, तो वो आपका डायरेक्शन का उसका कोई लोचा नहीं रहता है, लेकिन यहाँ पे ये रहता है, ठीक है। और ये चीज़ कभी कभी पूछी जाती है, यू, we और एफ जो होता है वो आपका किसके लिए पॉजिटिव निगेटिव होगा। तो देखिए कॉन्केव के लिए क्या होता है कि आपका मैक्सिमम जो केस है, एक केस छोड़ दिया जाए तो हर एक में यू, we और आपका जो एफ जो होता है निगेटिव होता है। बस यहाँ पे जब आपका पोल और यहाँ पे यदि कोई ऑब्जेक्ट फोकस के बीच रहता है, सपोज ये पोल है और ये फोकस के बीच कोई ऑब्जेक्ट रहता है, तो उस केस में जो है v की वैल्यू आपका पॉजिटिव हो जाता है, क्योंकि जो आपका इमेज फॉर्म होता है वो मिरर के अपोजिट साइड होता है, ठीक है, इन फ्रंट नहीं होता है, जिसकी वजह से वहाँ पे v जो होता है आपका पॉजिटिव हो जाता है, बाकी u वहाँ पे माइनस में ही रहता है। तो ये सारे चीज़ छोटा छोटा है, आप जाइएगा पढ़ने के लिए टाइम आपको लग जाएगा, समझ तो आएगा ही, लेकिन मैं आपको पूरा यहाँ पे निचोड़ जहाँ जहाँ से क्वेश्चन आता है, जिस जिस टॉपिक से आता है वो मैं यहाँ पे करवा रहा हूँ, ताकि कम समय में आपका जो है रिवीजन और आपका तैयारी अच्छी तरह से हो सके, ठीक है। अब देखिए इससे रिलेटेड और क्या क्वेश्चन पूछा जाता है, तो आपसे मिरर का जो है फार्मूला पूछ लिया जाता है, ठीक है। आपका मिरर का फार्मूला क्या होता है ये चीज़ आपसे पूछ ली जाती है। तो वो क्या होता है आपका 1/v plus 1/u equal to 1/f होता है, ठीक है। ये आपका मिरर का फार्मूला होता है, ये आपको नोट डाउन कर लेना होगा क्योंकि इस पे भी क्वेश्चन जो है बराबर पूछे जाते हैं। इसके बाद इस पे और क्वेश्चन क्या बनते हैं, तो इनके पोजीशन से आपको क्वेश्चन मिलते हैं कि कब कहाँ पे रखा जाएगा तो ये इमेज कहाँ बनेगा, ठीक है।
तो दो तीन हम बता दे रहे हैं यहाँ पे जो कि बराबर आपसे पूछे जाते हैं। तो एक तो आप याद रखिएगा कि यदि आपका इनफाइनाइट पे रहता है, ठीक है, ऑब्जेक्ट, तो उस केस में जो आपका मिरर बनता है वो फोकस पे बनता है। यदि फोकस पे रहता है तो ये आपका इनफाइनाइट पे बनता है, ठीक है। ये दोनों केस जो है आप याद रखिएगा। बाकी यदि आपका सेंटर ऑफ कर्वेचर पे रहता है तो उसका इमेज भी जो है सेंटर ऑफ कर्वेचर पे ही बनता है, ठीक है। यदि आपका जो है ये आपका पोल और आपका बिटवीन, यहाँ पे बिटवीन यदि पोल और आपका एफ के बीच रहा, ठीक है, तो उस केस में है वो आपका ये इरेक्ट मतलब कि आपका जो है ये सीधा बनता है और आपका लार्ज बनता है। तो ये चार जो होते हैं आपके कनकेव मिरर से जो होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। तो इस पोजीशन का जो होता है वो ज़रूर आप देखिएगा। हर एक केस में जो आपका इमेज का जो नेचर होता है रियल इन इन्वर्टेड होता है, लेकिन इस वाले केस में बिटवीन पोल एंड एफ के बीच जो होता है तो उस केस में जो होता है आपका इरेक्ट एंड आपका वर्चुअल बनता है, ठीक है। तो इस तरह से इसको नोट डाउन कर लीजिएगा, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं हम लोग। तो देखिए यहाँ पे जो क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है, इसमें क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि common salt beside being use as a condiment and the food preservatives can also be used as the raw material for the making। तो देखिए यहाँ पे जो है कॉमन साल्ट आप जानते हैं NaCl को जो है आपको कॉमन साल्ट बोलते हैं हम लोग, ठीक है। कॉमन साल्ट का यूज जो है हम जानते हैं कि प्रिजर्वेटिव में किया जाता है, और इसके अलावा जो है इसका यूज और क्या मतलब कैसे किया जाता है। तो देखिए आपका जो रॉ मटेरियल होता है फॉर बेकिंग सोडा हो गया, सोडियम हाइड्रोक्साइड और ब्लीचिंग पाउडर, तो इनको मतलब इनमें जो है मतलब कि as a raw material NaCl का यूज किया जाता है। जैसे मैं एक एग्जांपल बता रहा हूँ, जैसे सपोज कि आपको सोडियम हाइड्रोक्साइड जो है का फॉर्मेशन करना है, तो इस केस में NaCl, ठीक है, और आप H2O का जो है रिएक्शन कराइए, तो इस केस में आपको जो आएगा NaOH, ठीक है, यानी कि सोडियम हाइड्रोक्साइड प्लस यहाँ पे क्लोरीन आपका बाहर होगा और यहाँ पे H2 जो है आपका बाहर निकलता है, ठीक है। तो इस तरह से देख रहे हैं कि आपका सोडियम हाइड्रोक्साइड के फॉर्मेशन में जो है NaCl का जो है इम्पोर्टेंट रोल है यहाँ पे, ठीक है। इसी तरह यदि आप ब्लीचिंग पाउडर की बात कीजिएगा तो यहाँ पे क्या है कि सपोज कैल्शियम हाइड्रोक्साइड है CaOH whole twice, उसका यदि आप क्लोरीन जो यहाँ से आपका रिलीज हुआ है उसके साथ आप रिएक्ट कराइएगा तो ये CaOCl2 ये आपका ब्लीचिंग पाउडर जो है मिल जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे H2O जो है आपका बाहर हो जाता है। तो यहाँ पे भी देख सकते हैं कि जो आपका NaCl से प्रोडक्ट बना था उसी का हम यहाँ पे यूज कर रहे हैं, ठीक है। इसके अलावा जो है आप देख सकते हैं दूसरा बेकिंग सोडा की यदि मैं बात करूँ तो यहाँ पे जैसे कि आप जानते हैं NaCl, ठीक है, प्लस आपका H2O, और आपका CO2 और NH3 जो होता है अमोनिया, ठीक है, इनका जब आप रिएक्शन कराइएगा तो यहाँ पे आपको जो मिलता है NaHCO3 यानी कि आपका सोडियम बाइकार्बोनेट और आपका अमोनियम क्लोराइड NH4Cl आपका जो है बाई प्रोडक्ट बनता है, ठीक है। तो इस तरह से जो है आप देख सकते हैं NaCl का जो है यूज आप जो है मतलब कि इन सारे चीज़ों को बनाने के लिए as a raw material use करते हैं। तो यहाँ पे जो आपका राइट आंसर होगा आपका वो क्या होगा, सी होगा। हाँ देखिए इस क्वेश्चन की बात करते हैं हम लोग, ठीक है। इसमें जो है बोला जा रहा है कि आपका जो है which law state that mass can be neither be created nor destroyed in the chemical reaction, ठीक है। केमिकल रिएक्शन में जो है किस लॉ से ये वैलिड होता है कि मास को नहीं तो क्रिएट किया जा सकता है और नहीं डिस्ट्रॉयड किया जाता है। बहुत लोगों को ध्यान में पढ़ते हुए आ जाता है कि ये एनर्जी की बात की जा रही है, लेकिन ऐसा नहीं है। यदि आप केमिकल रिएक्शन में देखिएगा, ठीक है, तो उस केस में होता क्या है कि सपोज कि ये आपका H2 + O, ठीक है, ये आपका एक केमिकल रिएक्शन हुआ, तो ये आपका क्या हुआ, ये बना आपका H2O, ठीक है। तो इस केस में आप देखिएगा कि जो आपके वो होंगे मास होंगे वो आपके बराबर होना चाहिए। तो सपोज यहाँ पे हाइड्रोजन 2 है, ठीक है, तो यहाँ पे मैं एक 2 कर दे रहा हूँ और यहाँ पे ये इसको 2 कर दूंगा तो ये 4 ये हो जाएगा आपका 2 ऑक्सीजन, तो ये आपका बैलेंस हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे यदि मैं बात करूँ तो यहाँ पे आपका जो मास होगा ये कितना हो जाएगा आपका, यहाँ पे चूंकि 2 और 2 ये 4 हो जाएगा, ठीक है, प्लस क्योंकि एक हाइड्रोजन का 1 होता है और 2 हाइड्रोजन है आपका, तो ये 2 और 2 यहाँ पे है, यानी कि 4 हाइड्रोजन का 4 हो जाएगा। यहाँ पे देखिएगा तो ये कितना हो जाएगा आपका 32 हो जाएगा, क्योंकि एक का 16 होता है, यहाँ पे 2 है तो 32, यानी कि टोटल 36 हो गया। यानी ये रिएक्टेंट का जो मास हुआ वो कितना हुआ, 36 हो गया। अब प्रोडक्ट का भी मास जो होना चाहिए वो 36 होना चाहिए, अदरवाइज ये गलत हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए ये कितना हो जाएगा आपका 4 हो जाएगा, और ये देखिए आप 16 दूना 32 ये हो जाएगा, यानी कि यहाँ पे भी देखिए ये 36 आ रहा है, यानी कि ये जो आपका रिएक्शन है वो आपका law of conservation of mass को फॉलो कर रहा है। तो लॉ ऑफ कंजर्वेशन मास होता क्या है, वो यही होता है इसमें कि जो आपके रिएक्टेंट होते हैं, ठीक है, आपके रिएक्टेंट जैसे कि आपकी ये जो है 2 रिएक्टेंट हैं और ये आपका जो है प्रोडक्ट बना हुआ है, तो ये जो दोनों रिएक्टेंट हैं ठीक, इनका जो मास होगा बिफोर केमिकल रिएक्शन, ठीक है, और आफ्टर केमिकल रिएक्शन दोनों जो है बराबर होना चाहिए, दोनों तरफ जो है आपका LHS equal to RHS होना चाहिए। यही आपका जो है मास ऑफ लॉ कहता है, यानी law of conservation of mass, कि मास को डिस्ट्रॉय नहीं किया जा सकता है और नहीं क्रिएट किया जा सकता है। एक और एग्जांपल ले लेते हैं जिससे कि आपको ये चीज़ क्लियर हो जाए कि ये होता क्या है। सपोज कि कैल्शियम हम लेते हैं, ऑक्सीजन के साथ इसका हम लोग रिएक्शन करवा रहे हैं O2, तो यहाँ पे जो आएगा आपका 2CaO आएगा। यहाँ पे ये 2 कैल्शियम कर दे रहे हैं, ठीक है, और 2 ऑक्सीजन भी, ये बैलेंस इक्वेशन है। अब यहाँ पे देखिए कि एक कैल्शियम का 40 होता है, 2 कैल्शियम है तो 80 हो जाएगा और ये आपका 32 हो जाएगा, 8 3 11 यानी 112 हो जाएगा मास। इसी तरह इसमें आप जोड़िएगा तो ये कैल्शियम का आपका 40 और ये आपका जो है ऑक्सीजन का 16 यानी कि 56 और दोना आपका 112 हो जाएगा। तो आप ये भी देख सकते हैं कि जितना मास आपका रिएक्टेंट का पहले था, ठीक है, वो प्रोडक्ट का भी बराबर है। तो यही आपका law of conservation of mass होता है। तो राइट आंसर इसका क्या होगा, ये आपका law of conservation of mass. Next question की बात करते हैं यहाँ पे हम आपसे। तो देखिए यहाँ पे जो पूछा जा रहा है कि which of the following is not a root vegetable. Root vegetable कौन सा नहीं है वो चीज़ पूछा जा रहा है। तो आप जानते हैं कि आपका जो सलगम होता है ये आपका जो होता है रूट बेस्ड होता है, गाजर भी, मूली भी, टमाटर जो होता है आपका रूट बेस्ड नहीं होता है, ये आपका ये जो है फ्रूट है, ठीक है। तो इस तरह से आप इसको मतलब कि क्लियर इसको छांट सकते हैं। अब नेक्स्ट की बात करते हैं हम यहाँ पे, इसमें बोला जा रहा है कि which scientist formulated the theory of evolution. तो जो थ्योरी ऑफ एवोल्यूशन था वो आपका डार्विन ने दिए हुए थे, ये बहुत ही चर्चित थ्योरी है, तो इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। इसी तरह से आप अरिस्टोटल का आप सुने होंगे, तो ये आपका फादर ऑफ बायोलॉजी भी इनको बोला जाता है अरिस्टोटल का, तो इसको भी आप जो है याद रखिएगा। नेक्स्ट की बात करते हैं हम क्वेश्चन का। तो यहाँ पे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो है आपका, इसमें पूछा जा रहा है कि layer of atmosphere closest to the earth of surface. तो आप देखिए जो अर्थ ऑफ सरफेस के जो है वो होता है, तो आपका सबसे पहले जो नीचे होता है वो आपका ट्रोपोस्फीयर होता है, इसके बाद इसके ऊपर जो होता है आपका स्ट्रेटोस्फीयर होता है, और इसके बाद जो होता है आपका स्ट्रेटो के ऊपर जो होता है मेजो होता है, और मेजो के बाद जो होता है आइनोस्फीयर, और आइनोस्फीयर के बाद जो होता है एक्सो होता है, जो कि सबसे बाहर वाला होता है, ठीक है। ये मतलब डिस्टेंस के ऊपर जो है एक के ऊपर एक रहते हैं स्पेस के बीच। और इसमें जो होता है आपसे जो पूछा गया है क्लोजेस्ट कौन है, तो ये आपका ट्रोपोस्फीयर है, ठीक है, ये आपका मेजो है, ये आपका आइनो है और ये आपका एक्सो है, ठीक है। तो इस तरह से जब देखिएगा तो क्लोजेस्ट कौन सा है आपका, तो आपका ट्रोपोस्फीयर है, तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। अब इससे रिलेटेड और क्वेश्चन जो है आपका क्या पूछा जाता है, तो देखिए यहाँ पे एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। इसको ध्यान से सुनिएगा। क्लाइमेट चेंज जो होता है, ठीक है, क्लाइमेट का जो भी फिनोमिना होता है आपका ट्रोपोस्फीयर में होता है। यदि स्ट्रेटोस्फीयर की बात करें तो स्ट्रेटोस्फीयर में जो होता है आपका जैसे कि फ्लाइट व्लाइट का जो होता है उड़ान होता है वो स्ट्रेटोस्फीयर में होता है। इसके बाद आपसे पूछा जाता है ओजोन लेयर जो होता है वो कहाँ पे लाई करता है, तो आपका स्ट्रेटोस्फीयर में करता है, ठीक है। इसी तरह आपका आइनोस्फीयर का पूछा जाता है तो रेडियो फ्रीक्वेंसी से जो कम्युनिकेशन एस्टेब्लिश होता है वो आइनोस्फीयर के थ्रू होता है। तो ये सारे जो एप्लीकेशन है उसको भी आप ध्यान से याद रखिएगा क्योंकि इससे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं हम लोग दोस्तों। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो है आपके लिए, इसमें बोला जा रहा है कि which is the largest internal organ in the human body. तो इंटरनल ह्यूमन बॉडी का जो आपका लार्जेस्ट ऑर्गन होता है वो क्या होता है, लीवर होता है, जैसा कि आप जानते हैं, ठीक है। ये बहुत बार क्वेश्चन पूछा जाता है। और एक लार्जेस्ट आपका जो बोन होता है आपका, वो आपका फेम्यूर होता है, उसको भी याद रखिएगा क्योंकि वो भी क्वेश्चन आपसे बराबर पूछा जाता है एग्जाम में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं हम लोग। तो देखिए यहाँ पे जो है आपका पूछा जा रहा है गैल्वेनाइजेशन के बारे में पूछा जा रहा है, ठीक है। तो गैल्वेनाइजेशन क्या होता है कि जो आपका आयरन का जो रड होता है उस पर जो है एक कोटिंग किया जाता है, ठीक है, ऊपर से, ताकि उसको रस्ट लगने से बचाया जा सके, यानी कि उसमें जंग ना लगे, ठीक है। तो वो जो ऊपर से कोटिंग किया जाता है वो किस मटेरियल का किया जाता है, तो वो जिंक का किया जाता है। और इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं, कोटिंग जो ऑफ जिंक जो किया जाता है आयरन पे, उसको हम लोग गैल्वेनाइजेशन प्रोसेस या मेथड बोलते हैं। तो यही चीज़ पूछा जा रहा है कि गैल्वेनाइजेशन का जो होता है मेथड, उसमें जो है मतलब जो कोटिंग किया जाता है मटेरियल, वो आपका कौन सा मटेरियल होता है, तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, जिंक होगा। इसी तरह इसको बदल के भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि मतलब कि गैल्वेनाइजेशन क्या होता है, तो वो आपका यही होता है कि कोटिंग जो होती है उसी प्रोसेस को हम लोग गैल्वेनाइजेशन बोलते हैं। तो ये आपका क्वेश्चन बहुत ही बार आपका आता रहता है बहुत सारे एग्जाम में। अब देखिए यहाँ पे जो है क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि which of the following gives you a large supply of vitamin C। तो विटामिन ऑफ सी जो होता है आपका किस टाइप के पदार्थ में ज़्यादा पाया जाता है, तो जो खट्टे पदार्थ होते हैं, ठीक है, जैसे आपका ऑरेंज हो गया, लेमन हो गया, ठीक है, जितने भी खट्टे पदार्थ होते हैं उनमें जो है विटामिन सी की मात्रा बहुत ही अच्छा खासा होता है, ठीक है। और ये जो विटामिन सी जो होते हैं ये आपका एंटीबॉडी को बढ़ाने में भी काम आते हैं, ठीक है। तो इस तरह से आप इनको याद रखिएगा कि विटामिन सी जो होता है आपका सबसे ज़्यादा खट्टे फल में पाए जाते हैं, ठीक है। तो बाकी केला जो होता है आपका, केला में सबसे ज़्यादा जो मटेरियल पाया जाता है पोटेशियम पाया जाता है, इसको भी आप याद रखिएगा, ठीक है। बाकी पोटैटो कार्बोहाइड्रेट इसमें पाया जाता है। तो ये सारे चीज़ जो है आपसे पूछे जाते हैं कभी ना कभी, तो उसको एक बार आप सुने रहिएगा तो आप इजीली क्वेश्चन को कर सकते हैं। इसके अलावा देखिए इसमें जो आपसे पूछा जा रहा है वो पूछा जा रहा है कि study of the different type of the tissue is called. तो आपका जो स्टडी ऑफ टिश्यू होता है उसको हम लोग बोलते हैं हिस्टोलॉजी, ठीक है, या आप हिंदी में देखिएगा तो उत्तक विज्ञान जो है आपको साफ साफ यहाँ पे दिख जाएगा, ठीक है। इसी तरह कोशिका विज्ञान जो होता है सेल बायोलॉजी बोलते हैं, ठीक है। इसी तरह साइटोलॉजी जो होता है आपका, तो ये डिवीजन ऑफ सेल होता है साइटोलॉजी, तो ठीक है, तो उसमें ये चीज़ आपको पढ़ने को पता चलता है। इसके बाद जो है आपका नेक्स्ट क्वेश्चन की यदि हम बात करते हैं दोस्तों, इसमें जो है आपसे पूछा जा रहा है study of the different type of tissue, ये तो सेम ही क्वेश्चन है आपका। इसके बाद देखिए यहाँ पे जो क्वेश्चन पूछा जा रहा है तो इसमें पूछा जा रहा है कि speed of the sound depend upon the property of the medium. तो देखिए यहाँ पे जो है थोड़ा सा आप देखिएगा यदि बुक तो उसमें मतलब अलग मिलेगा आपको आंसर। देखिए जो साउंड का यदि एनसीईआरटी में भी आप देखिएगा तो वो साउंड जो डिपेंड करता है इलास्टिसिटी पे करता है, टेम्परेचर पे करता है, और आप प्रेशर पे उसमें कहीं नहीं देखिएगा। और लूसेंट यदि आप पढ़ते हैं तो लूसेंट में भी देखिएगा तो डायरेक्ट उसमें लिखा हुआ है कि प्रेशर पे जो है स्पीड ऑफ साउंड डिपेंड नहीं करता है, ठीक है। तो यहाँ पे जो राइट आंसर है आपका इलास्टिसिटी, टेम्परेचर, डेंसिटी, ठीक है, इन सब पे जो है आपका स्पीड ऑफ साउंड डिपेंड करता है, ठीक है, प्रेशर पे नहीं करता है। तो यहाँ पे जो आपका राइट आंसर होगा वो आपका जो है ये दोनों होगा यहाँ पे, लेकिन यहाँ पे जो आंसर आपका ऑल ऑफ the above दिया गया है ऑप्शन में, तो ये आपका गलत दिया गया है, ठीक है। और डेंसिटी रहेगा तो यहाँ पे सही रहता है, यदि यहाँ पे प्रेशर के जगह पे यदि डेंसिटी हो जाए तो ये आपका आंसर जो होगा वो सही होगा, ठीक है, क्योंकि स्पीड जो होता है उसका रिलेशन इलास्टिसिटी और यहाँ पे डेंसिटी से कुछ इस टाइप से रहता है, ठीक है, अंडर रूट में, दोनों अंडर रूट में रहता है। तो ये चीज़ जो है आपको ध्यान रखना होगा। इसके अलावा आपका साउंड से रिलेटेड, साउंड वेव से रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं, जैसे कि टेम्परेचर से मैं आपको बताया था कि टेम्परेचर का ये आप फार्मूला याद कर लीजिएगा कि जो है आपका एयर में जो होता है साउंड का वेव कितना होता है, स्पीड कितना होता है, और इसमें जो है 0.61 T degree Celsius, यानी कि यदि आपका 1 डिग्री सेल्सियस का चेंज आता है तो आपके जो स्पीड में चेंज आता है वो कितने का आता है, 0.61 का आता है। बाकी इलास्टिक और डेंसिटी का रिलेशन आप यहाँ से देख सकते हैं कि वेलोसिटी में किस तरह से चेंज आ रहा है, ठीक है। और इसके अलावा जो है आपका सोर्स और आप ऑब्जेक्ट के बीच का डिस्टेंस कितना होना चाहिए, ये मैं आपको हर एक वीडियो में बताता हूँ क्योंकि बराबर पूछा जाता है आपसे, वो 17 मीटर के लमसम में होना चाहिए। और दोनों आपका इको सिग्नल जो रिफ्लेक्ट होकर आती है उसके बीच के गैप 0.1 सेकेंड होना चाहिए, ठीक है। तो ये सारे साउंड वेव से जो है क्वेश्चन आपसे बराबर पूछे जाते हैं। बाकी साउंड वेव जो होता है आपका लॉन्गिट्यूडनल वेव होता है, ठीक है। ये सारे क्वेश्चन साउंड वेव से पूछे जाते हैं बराबर, तो इसको जो है आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं यहाँ पे दोस्तों, इसमें बोला जा रहा है कि which of the following is not a fossil source of energy. Fossil source of energy आप जानते हैं कि जब पदार्थ जो होते हैं बहुत साल तक दब जाते हैं और उनका डिकम्पोजिशन धीरे धीरे होता रहता है, तो वो आपका जो है बहुत समय के बाद जो है फॉसिल फ्यूल के फॉर्म में जो है वो आपके बाहर निकलते हैं। तो आप जानते हैं किरोसिन जो होता है आपका फॉसिल फ्यूल का ही एग्जाम्पल है, कोल भी है आपका फॉसिल फ्यूल का ही एग्जाम्पल है, CNG भी आपका वही है। ये जो आप देख रहे हैं आपका काऊ का जो है आपका गाय का गोबर जो होता है, तो ये आप जानते हैं कि ये बायोगैस मतलब बनाने में यूज किया जाता है, जो कि आपका फॉसिल्स सोर्स का, फॉसिल्स जो फ्यूल होता है उसका ये सोर्स नहीं होता है। तो इस तरह से ये बहुत ही ईजी क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं हम लोग। इसमें देखिए जो आपसे पूछा जा रहा है कि बोर के सिद्धांत निम्नलिखित में से किस संरक्षण किस संरक्षित रहता है, मतलब उसमें क्या संरक्षित रहता है, ये चीज़ आपसे पूछा जा रहा है। तो इसमें जो होती है आपकी एनर्जी जो होती है, ठीक है, वो आपका जो है जो दिए हुए थे कंसेप्ट वो आपका ऑर्बिट वाला दिए हुए थे कि ये आपका जो है कोई न्यूक्लियस है, इसके चारों तरफ जो है ये आपका ऑर्बिट है, ठीक है। तो जो ऑर्बिट में इलेक्ट्रॉन मूव करते हैं तो उनकी जो एनर्जी जो होती है वो आपका जो है मतलब कि कंजर्व रहती है, ठीक है। वो आपका ऐसा नहीं है, पहले क्या हुआ था कि बोर से पहले जो मॉडल आया था तो उसमें बताया गया था कि आपका जो इलेक्ट्रॉन जो होते हैं मूव करते रहते हैं तो इनका एनर्जी जो होता है वो क्या होता है आपका कम होता जाता है, यानी कि क्षय होता जाता है। लेकिन बोर ने यह बताया कि ऐसा नहीं है, ठीक है। वो क्या होता है कि वो एक फिक्स एनर्जी लेवल होता है और इसमें कोई एनर्जी जब मूव करते रहते हैं इलेक्ट्रॉन तो कोई एनर्जी का क्षय नहीं होता है। एनर्जी गेन करना और एनर्जी जो है रिलीज करना होता है जब कोई इलेक्ट्रॉन जो है यदि लोअर एनर्जी लेवल से हायर एनर्जी लेवल में जाता है तो इस केस में क्या होता है, एनर्जी को गेन करता है और हाई एनर्जी में वो पहुंच जाता है, ठीक है। यदि वो आपका जो है हायर टू लोअर आता है तो इस केस में वो आपका एनर्जी क्या करता है, रिलीज करता है in the form of heat या फिर आपका जो है वो फोनॉन के फॉर्म में यूज करता है, ठीक है। तो ये चीज़ जो है आपको इस थ्योरी से याद रखना पड़ेगा, ये बोर का थ्योरी है। तो एनर्जी जो होती है वो क्या होती है, कंजर्व होती है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका, एनर्जी हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे देखिए आपसे जो क्वेश्चन पूछा जा रहा है उसमें बोला जा रहा है कि साबुन लंबी श्रृंखला वाले एक सोडियम या पोटेशियम लवण होते हैं। तो जो साबुन होते हैं आपका वो कार्बोक्सिलिक अम्ल COOH, ठीक है। तो ये उनके जो भी आपका सोडियम हो या पोटेशियम है उनके ये कंपाउंड होते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ जो है आपका मतलब कि हमेशा मतलब कहीं ना कहीं एग्जाम में मिलता रहता है, तो ये याद रखिएगा कि ये एक बहुत बड़ा चैन बनाते हैं सोडियम या पोटेशियम के साथ। कार्बोक्सिलिक अम्ल जो है एज अ फंक्शन ग्रुप उसमें काम करता है सोप में, ठीक है। तो ये आपका जो है मतलब कि क्वेश्चन हमेशा पूछा जाता है। ये जो क्वेश्चन है आप देख रहे हैं इसमें बोला जा रहा है कि unsaturated carbon compound will give flame with the lot of black smoke, ठीक है। तो देखिए जब आपका अनसेचुरेटेड कार्बन कंपाउंड होते हैं बेसिकली ये जो होते हैं येलो फ्लेम जो है जनरेट करते हैं, ठीक है। जब इनको आप जलाइएगा तो इनका जो कंबशन होता है वो पूरी तरह से नहीं होता है, जिसकी वजह से ये क्या होते हैं, येलो फ्लेम देते हैं। और आपके जो सेचुरेटेड कार्बन होते हैं, ठीक है, सेचुरेटेड कार्बन कंपाउंड जो होते हैं आपके, तो वो जो है आपको जो है वो आपको मतलब कि ये ब्लू फ्लेम देते हैं। जब इनका कंबशन होता है तो कम्प्लीटली बर्न कर जाते हैं, तो ये आपका ब्लू फ्लेम देते हैं। तो ये भी पूछा जाता है आपका।
कि सैचुरेटेड कार्बन कंपाउंड जब ऑक्सीजन की उपस्थिति में आपको जो है बर्न करता है तो वो किस टाइप का लॉ जो है जनरेट करता है, तो वो आपका ब्लू करता है। बाकी अनसेचुरेटेड आपका येलो करता है। इससे रिलेटेड और क्वेश्चन क्या पूछा जा सकता है आपसे कि जो आपका अनसेचुरेटेड कार्बन कंपाउंड होते हैं इनमें जो है बॉन्डों की संख्या जो होती है वो क्या होती है। तो देखिए अनसेचुरेटेड में आपके डबल बॉन्ड और आपके ट्रिपल बॉन्ड आते हैं और सेचुरेटेड कार्बन में जो है आपका सिंगल बॉन्ड आता है। इसके एग्जाम्पल जैसे यदि डबल बॉन्ड की बात करें तो आपका एल्कीन ग्रुप होता है, ठीक है, ये एल्कीन ग्रुप होता है आपका डबल बॉन्ड का। और ट्रिपल बॉन्ड जैसे आप जानते हैं एल्काइन ग्रुप जो होता है, ठीक है, ये एल्काइन ग्रुप जो होता है आपका ट्रिपल बॉन्ड का होता है। बाकी सिंगल बॉन्ड की मैं बात करूं तो ये एल्केन होते हैं, ठीक है। एल्केन में जो भी आपके ग्रुप मिलेंगे उसमें क्या होगा, आपका केवल आपका सिंगल बॉन्ड होता है। इसके अलावा जो है आपसे पूछा जाता है इनका जो है जनरल फार्मूला क्या होता है। देखिए CnH2n, ठीक है, और यहाँ से पहले मैं बात करते हैं क्योंकि आपको सीरीज याद रखने में इजी रहेगा। CnH2n + 2 होता है, ठीक है, और एल्कीन का -2 कर दीजिएगा इसमें से तो ये आपको मिल जाएगा, एल्कीन का मिल जाएगा, ठीक है। और आपका एल्काइन जो होता है वो CnH2n - 2 होता है, ठीक है, क्योंकि इसमें फिर -2 कर दीजिएगा तो आपको एल्काइन का मिल जाएगा। तो आपको जो है एग्जाम्पल जैसे मैं एक single bond, double bond, triple bond का दिखा दे रहा हूँ यहाँ पे। सपोज कि ये मेथेन जो है आपका क्या होता है CH4 होता है, ठीक है। CH4 में आप देखिएगा तो ये आपका एक कार्बन होगा, बाकी ये सिंगल बॉन्ड होंगे। तो एल्केन में आप देख सकते हैं कि ये सिंगल बॉन्ड है, ठीक है। इसी तरह मैं एल्कीन की बात करूं, सपोज ये एथीन ली तो यहाँ पे 2 और ये आपका 4 हो जाएगा। तो इस केस में देखिएगा तो ये आपका डबल बॉन्ड और ये आपका हाइड्रोजन 4 जो लगे हुए हैं तो ये आपके हाइड्रोजन यहाँ पे लग के ये है कंप्लीट कर देंगे। तो ये आपका देखिए इसका भी औष्टक पूरा हो गया और इसका भी औष्टक पूरा हो चुका है। तो इस तरह से आप एल्काइन का भी देख सकते हैं, बहुत ही सिंपल होता है। तो इनसे सेचुरेटेड अनसेचुरेटेड से इतने क्वेश्चन बन सकते हैं, इसको आपको ध्यान में रखना होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं हम लोग यहाँ पे। तो देखिए इसमें जो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि the movement of the substance from an area of high concentration to an area of the low concentration is known as. तो हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन में जो फ्लो होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं दोस्तों, डिफ्यूजन बोलते हैं, ठीक है। ये आपका डिफ्यूजन कहलाता है, ठीक है। हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन जो फ्लो होता है किसी भी सबस्टांस का उसको हम लोग क्या बोलते हैं, डिफ्यूजन बोलते हैं। सब्लिमेशन आप जानते हैं कि डायरेक्ट जो है आपका सॉलिड जो होता है वो कन्वर्ट हो जाता है आपका गैस में, तो ये आपका सब्लिमेशन का प्रोसेस होता है। इसके अपोजिट यदि गैस से डायरेक्ट जो है आपका सॉलिड में आता है तो ये आपका डिपोजिशन होता है। दोनों चीज को आप याद रखिएगा। इवोपरेशन क्या होता है आपका, तो इसमें गैस जो होता है इवोपरेट होता है तो वो आपको इवोपरेशन बोलते हैं। कंडेंसेशन में जस्ट इसका अपोजिट होता है। तो ये सारा चीज जो है आपसे पूछी जा सकती है दोस्तों, और आपको कहीं ना कहीं ये आपको एग्जाम में देखने को मिलता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्योंकि सारा क्वेश्चन जो है ये कहीं ना कहीं एग्जाम का ही क्वेश्चन है, मैं कोई आपको प्रैक्टिस सेट का क्वेश्चन या किसी मतलब डायरेक्ट सिंपल क्वेश्चन नहीं लिया हूँ, आपको दिखाने के लिए लिया हूँ कि इसी टाइप के क्वेश्चन आपके भी एग्जाम में आने की संभावना है, क्योंकि टेक्निकल में थोड़ा सा ये वाला जो पोर्शन होता है वो थोड़ा सा मतलब उतना ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं रहता है, ठीक है। अब देखिए हॉरिजॉन्टल, यहाँ पे जो बोला जाएगा कि the horizontal row of the periodic table is called. तो जो हॉरिजॉन्टल आपका रो होता है, ये वाला जो रो होता है, आप जानते हैं हॉरिजॉन्टल रो जो होता है आपका टोटल 7 होता है, ठीक है, जिसको हम लोग पीरियड बोलते हैं, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, पीरियड हो जाएगा। यदि ग्रुप की बात करें, जैसे कि आप जानते हैं 1 से जो है आपका 18 तक ये ग्रुप होते हैं, तो ये जो ग्रुप होते हैं इनको जो होते हैं जो कॉलम होते हैं उसको क्या बोलते हैं हम लोग, ग्रुप बोलते हैं। तो ये पीरियोडिक टेबल में आप ध्यान रखिएगा। बाकी आपका जो है इससे और भी क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है दोस्तों, तो उसके लिए मैं एक पूरा एक वीडियो बनाऊंगा जिसमें कि पूरा पीरियोडिक टेबल के बारे में आपको बता दूंगा, क्योंकि ये थोड़ा सा ज़्यादा बड़ा चैप्टर पड़ जाता है आपका। यहाँ पे देखिए जो क्वेश्चन पूछा जा रहा है आपसे, इसमें ये पूछा जा रहा है कि जो आपका रस्टिंग ऑफ आयरन होता है, ठीक है, ये किस चीज़ का एग्जाम्पल है, ठीक है। तो ये जो होता है आपका रेडॉक्स रिएक्शन होता है। रेडॉक्स रिएक्शन में क्या होता है कि इसमें दोनों रिएक्शन कंबाइंड होते हैं, ठीक है। उसमें क्या होता है कि आपका ऑक्सीडेशन और आपका रिडक्शन दोनों एक साथ होता है, तो उस टाइप के रिएक्शन को हम लोग रेडॉक्स रिएक्शन बोलते हैं। तो जो रस्टिंग ऑफ आयरन होता है इसमें यही वाला आपका दोनों इन्वॉल्व होता है, और ये आपका नमी के कारण होता है, यानी कि आपका जो प्रेजेंट होता है ऑक्सीजन एटमॉस्फेयर, तो उसकी वजह से जो है आपका ये मतलब फिनोमिना होता है रस्टिंग ऑफ आयरन का। बाकी गैल्वेनाइजेशन जो हम लोग अभी पीछे देखे हुए थे, तो वो भी आपको मालूम है कि उसको बचाने के लिए, रस्टिंग को बचाने के लिए हम लोग मतलब जिंक का कोटिंग करते हैं, ठीक है। तो ये सारे चीज़ जो है बराबर इस टॉपिक से पूछा जाता है। इसके बाद यहाँ पे हम लोग देखेंगे, इसमें जो है आपको पूछा जा रहा है कि when a sound producing source moves with the speed of the higher than the sound, shock wave are produced in air. What is the very sharp and the loud sound produced by this shock wave called? तो देखिए यदि आप ध्वनि जो उत्पन्न हो रही है, ठीक है, इसको यदि वो आपके जो सोर्स, आपका जो साउंड ऑफ सोर्स है उससे यदि ज़्यादा होती है, तो उस केस में जो है आपका एक बहुत ही शार्प जो है एक ध्वनि सुनाई देती है, ठीक है, तीखी सी, तो उसको हम लोग बोलते हैं सोनिक बम, ठीक है। क्या बोलते हैं उसको हम लोग, सोनिक बम बोलते हैं, क्योंकि ये जो है आपका जो है आप देखिएगा तो साइंस में जो है ये पोर्शन आपको मिल जाएगा, ठीक है, कि जब ध्वनि उत्पन्न करने वाले स्रोत ध्वनि से अधिक चाल से गति करता है तो उस केस में वो क्या करता है, एक साउंड जनरेट करता है, जिस साउंड को हम लोग क्या बोलते हैं, सोनिक बम बोलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों।
यहाँ पे देखिए आपसे जो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि मतलब घर्षण बल के बिना निम्नलिखित में से कौन सा कार्य कठिन है। तो मतलब कि वहाँ पे घर्षण बल नहीं रहेगा तो वो कार्य होना पॉसिबल नहीं है। तो ऐसा कौन सा एग्जाम्पल यहाँ पे आपको दिख रहा है, वही चीज़ आपको मतलब बताना है। तो इसमें कॉमन सेंस की बात है और इसमें कुछ खास नहीं है क्वेश्चन में। यहाँ पे बताया जाए एक भारी बक्से को एक जगह से दूसरी जगह ले जाना, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए घर्षण यहाँ पे जो है कम रहेगा तो भी चल जाएगा, और कम ही रहना चाहिए। यदि आप उसको जो है सरफेस पे यदि इस तरह से ले जा रहे हैं, बाकी उठा के ले जा रहे हैं तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। यानी घर्षण किसमें जो है इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा वो आपको एग्जाम्पल बताना है। अब दरवाजे का जो है आपका संचलन, ठीक है, मोमेंट ऑफ the door, तो इसमें भी जो है ठीक है, थोड़ा बहुत घर्षण इसमें होगा, कोई दिक्कत नहीं है, चलेगा। यदि कैमरे जो होता है आपका जो कैरम जो खेलते हैं आप, तो कैरम में भी जो होता है आपका घर्षण जो होता है जरूरी रहता है कि नहीं रहता है, तो उसमें भी देखिए जो आपका जितना ज़्यादा आप वो फिसलेगा यानी उसमें घर्षण जो है कम किया जाता है ताकि वो जो है ज़्यादा फ्रिक्वेंटली जो है मूव कर सके, ठीक है। इसके बाद जो होता है गीले संगमरमर पे फर्श पर चलना, ठीक है। तो यदि सपोज कि आपका जो फर्श है संगमरमर का बहुत चिकना होता है, ठीक है, और उस पर जो है इस तरह से आप चलिएगा तो आपका फिसलने का जो है बहुत ज़्यादा ही चांस रहता है, उस पर चल नहीं पाइएगा आप, ठीक है। तो यहाँ पे जो है घर्षण जो है एक इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है, जिसकी वजह से हम लोग क्या करते हैं वहाँ पे चल पाते हैं, ठीक है। और इसके अलावा आपको जो है और घर्षण का जो एग्जाम्पल है वो याद रखना चाहिए। जैसे हम लोग जो है आपके कॉपी पे जो है पेन से लिखते हैं तो ये हम इसीलिए लिख पाते हैं, घर्षण की वजह से लिख पाते हैं। या आप ब्लैक बोर्ड पे भी लिखते हैं तो ये आपका घर्षण की वजह से ही लिख पाते हैं। रोड जो गाड़ी चलती है रोड पे, ठीक है, जो गाड़ी रोड पे चलती है वो घर्षण की वजह से ही चल पाती है, ठीक है। आदमी जो है नॉर्मल भी चलता है तो घर्षण की वजह से ही चल पाता है। तो ये घर्षण के जो है कुछ आपके इम्पोर्टेंट जो है एप्लीकेशन है, उनके एडवांटेज हैं और उनके डिसएडवांटेज भी होते हैं। जैसे यदि मान लेते हैं मशीन के जो पुर्जे होते हैं वो आपका गर्म होकर जो ख़राब हो जाते हैं घर्षण की वजह से। कहीं कहीं जो है आपको ज़्यादा फोर्स लगाने की ज़रूरत पड़ता है घर्षण की वजह से, तो ये उसका थोड़ा सा डिसएडवांटेज है, ठीक है। तो हर एक चीज़ का एडवांटेज और डिसएडवांटेज ज़रूर होता है दोस्तों। तो ये आपका जो है आज ये सेकेंड सीरीज था, ठीक है। तो ये सेकेंड सीरीज जो है आपका यहाँ पे मतलब कि फिनिश होता है और नेक्स्ट सीरीज जो है हम आपके लिए लाएंगे। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, फिर हम लोग नेक्स्ट सेशन में मिलते हैं। जो लोग भी नए हैं उनसे मेरा रिक्वेस्ट है कि आप प्लेलिस्ट को जो है सर्च कीजिए, उसमें जो है आप देखिए करंट अफेयर का जो है आपका स्टार्ट हो चुका है, इंग्लिश का भी स्टार्ट हो चुका है, मैथ और रीजनिंग भी स्टार्ट हो चुका है। तो आप जो है आप जाकर उसमें सर्च कीजिए, आपको वो मिल जाएगा और उसको आप देखिए। यदि अभी तक चैनल को ज्वाइन नहीं किए हैं तो आप ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए, पल पल की अपडेट जो है आपको मिलता रहेगा इस चैनल से। तो आज के लिए इतना ही, thank you दोस्तों।